Hello dear students, कैसे हैं आप सब? सो, आज हम discuss करने वाले हैं FT 9 जो कि 18 फरवरी को हुआ था। इसमें केमिस्ट्री में कवर टॉपिक्स अपने पास हैं coordination compounds, D and F block and S blocks. तो चलिए शुरू करते हैं। क्या पूछा है इसमें? The IUPAC name of the PtNH3 whole six C L four. ये अपने को कंपाउंड दे रखा है, इसका IUPAC name अपने को बताना है, राइट। तो जब भी आप नोमेनक्लेचर करते हैं तो वहाँ हम क्या बोलते हैं, सबसे पहले आप कैटायन का नोमेनक्लेचर करेंगे, कैटायन का नाम लिखेंगे, फिर एनायन का नाम लिखेंगे, राइट। और अगर कैटायन आपके पास कॉम्प्लेक्स है तो उसमें जो लिगेंड है उसका रिपीटेशन एंड देन उसका नाम एंड देन जो सेंट्रल मेटल एटम है वो एंड उसका ऑक्सीडेशन नंबर पैरेंथेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पास जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो है कैटायन। तो इसकी नेमिंग करने के लिए सबसे पहले जो यहाँ पर लिगेंड प्रेजेंट है उसका रिपीटेशन आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपने पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर अपने पास सबसे पहले आएगा रिपीटेशन में क्या, हेक्सा, क्योंकि छह अपने पास अमाइन ग्रुप है। अब जब अमाइन का अपने पास नाम आता है तो वहां पर हम लिखते हैं अमाइन, डबल एम। ये अपन नेमिंग में इस्तेमाल करते हैं, तो खास तौर से अपने को ध्यान देना है हेक्सा अमाइन, राइट। फिर अपने पास कौन आ जाएगा, और कोई लिगेंड है नहीं तो सीधा सेंट्रल मेटल एटम आ जाएगा प्लेटिनम। क्योंकि अपने पास कैटायन कॉम्प्लेक्स है तो इसीलिए आप यहाँ पर प्लेटिनम लिखते हैं। अदरवाइज अगर एनायन होता कॉम्प्लेक्स तो वहां पे लास्ट में 8 लगाते, यहाँ पे जरूरत नहीं है, राइट। फिर ब्रैकेट में लिखेंगे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे तो अमोनिया तो अपने पास न्यूट्रल है और क्लोरीन पे होता है माइनस वन, टोटल कितने क्लोरीन है अपने पास 4, तो ये हो जाएगा, अ, प्लस का 4। तो ये अपने पास ऑक्सीडेशन स्टेट आ रही है। तो यहाँ पे रोमन लेटर में पैरेंथेसिस में हम मेंशन करेंगे 4। और जो आयनाइजेशन स्फीयर में होता है उनका कभी भी रिपीटेशन नहीं हम लिखते हैं, सीधा सीधा उनका नाम लिखते हैं। तो यहाँ पे आयनाइजेशन स्फीयर में कौन है, क्लोराइड। तो यहाँ पर हम सीधा मेंशन कर देंगे क्लोराइड। तो ये अपने पास इसकी नेमिंग हो जाएगी। अब अगर यहाँ पर हम चेक करें तो इससे कौन सा मैच खाता है, तो जरा चेक करें। पहला ऑप्शन अपने को दे रखा है हेक्सा अमाइन प्लेटिनम 4 क्लोराइड, और एक फोर्थ ऑप्शन दे रखा है हेक्सा अमाइन प्लेटिनम 4 क्लोराइड। बहुत नियरली सेम ऑप्शंस हैं, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, तो ध्यान दे। अमोनिया है तो वहां पे अमाइन आना चाहिए, डबल एम आना चाहिए, ठीक। तो इसीलिए पहला ऑप्शन अपने पास गलत हो जाएगा यहाँ पर, एंड फोर्थ ऑप्शन जो होगा that will be your correct answer.
Pi acid ligand among the following, निम्नलिखित में से पाई अम्ल लिगेंड कौन है? पाई एसिड लिगेंड कौन होते हैं? जो कि इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट भी कर रहे हो, मतलब बैक बॉन्डिंग हो रही हो। अब बैक बॉन्डिंग यहाँ पर गिवन किसमें होती है? केवल और केवल कार्बन मोनोऑक्साइड में। Ammonia H two F minus, इनमें से कोई भी बैक बॉन्डिंग नहीं करता है, केवल कार्बन मोनोऑक्साइड करता है। तो ये अपने पास करेक्ट आंसर हो जाएगा पाई एसिड लिगेंड का। The maximum number of ions produced from one molecule of CONH3 whole 6 Cl3 in the aqueous solution will be. जलीय विलयन में CONH3 whole 6 Cl3 के एक अणु से प्राप्त आयनों की अधिकतम संख्या। तो एक मॉलिक्यूल अगर आप बात करेंगे तो ये जैसे ही वाटर में जाएगा तो ब्रेक होगा, तो एक तो बनेगा आपके पास कॉम्प्लेक्स कैटायन, और जो एनायन है वो सिंपल है, और उसके नंबर कितने? तीन। तो तीन एनायन और एक कैटायन बनेगा। टोटल नंबर ऑफ अपने पास आयंस कितने बन रहे हैं? चार। तो यही अपने पास क्या हो जाएगा? Correct answer. Geometrical isomerism is shown by, ज्यामितीय समावयवता किसके द्वारा दर्शाई जा सकती है? तो ज्यामितीय समावयवता के लिए अपने पास क्या होना चाहिए? या तो अगर अपने पास समन्वय संख्या मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर चार है तो वो स्क्वायर प्लेनर हो, वर्ग समतलीय, और अगर कोऑर्डिनेशन नंबर छः है तो वहां पे कॉम्बिनेशन आपको देखना पड़ेंगे। तो पहला जो अपने पास N I C O whole four है, ये तो वेल नोन टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, तो ये तो संभव नहीं है, राइट। दूसरा अगर अपन बात करेंगे तो यहाँ पर अपने पास सेकंड में पांच लिगेंड जो है वो सेम है अमोनिया, और एक ही डिफरेंट है, तो इनके कॉम्बिनेशन बनाना पॉसिबल नहीं है, तो ये भी अपने पास जी आई शो नहीं कर सकते। तीसरे में बात करें तो आपके पास प्लेटिनम का कॉम्प्लेक्स है कोऑर्डिनेशन नंबर चार का, जिसमें दो अमोनिया है और दो क्लोराइड है, तो इसका मतलब ये जी आई शो करेंगे और सिस और ट्रांस का फॉर्मेशन करेंगे, तो यही अपने पास केवल और केवल जी आई शो करेगा। Ionic radii is maximum four, किसकी आयनिक त्रिज्या अधिकतम होगी? तो आपको दिख रहा होगा ये अपने पास लेंथेनाइड एलिमेंट्स हैं, उनके आयन, सब पर चार्ज क्या है? सेम। अगर चार्ज सेम है तो लेफ्ट मोस्ट वाला सबसे बड़ा होगा। रीजन क्योंकि लेफ्ट टू राइट जब हम जाते हैं तो वहां पर साइज क्या हो रही है लेंथेनाइड्स में? डिक्रीज। तो सीरियम लेफ्ट मोस्ट में मिलता है और इसी वजह से इसकी साइज सबसे ज्यादा होगी, रेडियस भी सबसे ज्यादा।
The highest oxidation state exhibited by the ions, तो भैया यहाँ पर एक्टिनाइड आयंस में पूछा है सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट, मतलब maximum value of oxidation state कौन सी पॉसिबल है, तो प्लस सेवन पॉसिबल होती है एक्टिनाइड्स के अंदर, उससे ज्यादा होती नहीं है। Which metal is absent in the German silver? German silver में कौन सी धातु अनुपस्थित होती है? तो आपको पता होगा इसका नाम जर्मन सिल्वर होता है, लेकिन इसमें कभी भी आपके पास सिल्वर प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पास कौन सा एलिमेंट एब्सेंट होता है? सिल्वर। बाकी जिंक, कॉपर, निकल ये तीनों वहां पर प्रेजेंट होते हैं। Solution of the alkali metals in liquid ammonia is blue in colour due to. द्रव अमोनिया में क्षार धातुओं का विलयन नीले रंग का होता है, ये किसके कारण होता है? तो वहां पर अपने पास जो क्षारीय धातु मतलब जो एल्कली मेटल्स होते हैं वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं अमोनिया की प्रेजेंस में, और वो इलेक्ट्रॉन्स कैसे हो जाते हैं, अमोनिएटेड। तो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन्स जब वहां पर होते हैं तो इसी वजह से उस सॉल्यूशन का कलर कैसा हो जाता है, ब्लू। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर अपने को दिख रहा है? Second option, ammoniated electron, ammonia में इलेक्ट्रॉन्स, इनकी वजह से ब्लू कलर होता है। Oxide which can react with NaOH, कौन सा ऑक्साइड NaOH के साथ अभिक्रिया कर सकता है? तो यहाँ पर सारे के सारे एल्कलाइन अर्थ मेटल्स के ऑक्साइड हैं जो कि बेसिक होते हैं जनरली नेचर में, लेकिन बेरिलियम ऑक्साइड का कैसा होता है, एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक मतलब उभयधर्मी, और उभयधर्मी NaOH से क्या कर सकता है भैया, रिएक्ट कर सकता है। तो यही अपने पास क्या हो जाएगा, correct answer. Which compound is most readily soluble in water? कौन सा यौगिक जल में सर्वाधिक आसानी से विलयशील है? तो इसकी ट्रिक बताई थी अपन ने। अगर आपके पास पॉलीएटॉमिक एनायन है तो वहां पर आप देखेंगे कैटायन का नंबर, कैटायन का नंबर या तो एनायन के बराबर आ रहा होगा या कम आ रहा होगा। अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो कैटायन और एनायन का रेशो सेम आ रहा है, मतलब बराबर है। अगर बराबर है तो डाउन द ग्रुप सॉल्युबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो यहाँ पर अपन देखें तो मैग्नीशियम सबसे ऊपर है, इसका मतलब इसकी सॉल्युबिलिटी सबसे ज्यादा होगी, तो ये हाईएस्ट सॉल्युबल होगा, मोस्ट रेडिली सॉल्युबल होगा in water. Compound which on heating does not liberate NO2 gas, कौन सा यौगिक गर्म करने पर NO2 गैस मुक्त नहीं करेगा? तो ग्रुप वन के अंदर केवल लिथियम नाइट्रेट होता है जो कि हीट करने पर NO2 गैस प्रोड्यूस करता है। ग्रुप टू पूरा करता है, राइट। ग्रुप वन में लिथियम के अलावा और कोई नहीं करता, तो ग्रुप वन का जो कंपाउंड होगा that is sodium nitrate NNO3, on heating ये NO2 गैस प्रोड्यूस नहीं करता, केवल O2 गैस प्रोड्यूस करता है।
Consider the following statement. पहला दे रखा है Na2CO3.10H2O is called washing soda. Na2CO3.10H2O को धावन सोडा कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। Both LiCl MgCl2 are soluble in ethanol. LiCl तथा MgCl2 दोनों इथेनॉल में विलयशील हैं, क्योंकि दोनों के अंदर कोवेलेंट कैरेक्टर काफी ज्यादा होते हैं, इसी वजह से ये जो अपने पास ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं उनमें सॉल्युबल ज्यादा होते हैं। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फिर NaCl is deliquescent and crystallizes as NaCl dot two H two. NaCl प्रस्वेदी होता है तथा NaCl dot two H two के रूप में क्रिस्टलीकृत होता है। ये गलत स्टेटमेंट है, राइट, क्योंकि NaCl जब भी आपके पास क्रिस्टलाइज होगा तो वो हमेशा एनहाइड्रस फॉर्म में ही क्रिस्टलाइज होता है, हाइड्रेटेड फॉर्म में नहीं होता। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। तो पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट होगा? फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Highest hydration enthalpy is of, किसकी जलयोजन एंथैल्पी सबसे उच्च होगी? तो यहाँ पर आप चेक करें कि जब आपके पास सेम ग्रुप के आयंस हैं तो वहां पे चार्ज क्या है? सेम, और चार्ज सेम है तो जितनी छोटी साइज उतना हाइड्रेशन, जितना हाइड्रेशन उतना ज्यादा हाइड्रेशन एंथैल्पी। तो ये अपने पास क्या हो जाएगा? बेरिलियम सबसे छोटा आयन है, इसका हाइड्रेशन सबसे ज्यादा, हाइड्रेशन एंथैल्पी सबसे ज्यादा, तो यही अपना करेक्ट आंसर होगा। Castner Kellner cell is used for preparation of, Castner Kellner cell का उपयोग किसके विरचन के लिए किया जाता है? तो कास्टनर केलनर सेल में हमने बकायदा बताया था ड्यूरिंग द क्लास कि NaOH का प्रिपरेशन किया जाता है NaCl के इलेक्ट्रोलाइसिस से, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन अपना क्या होगा यहाँ पर? Correct, right. The element which gives violet colour in flame, तो वॉयलेट कलर कौन देता है? ठीक, तो यहाँ पर देखें लिथियम आपको देता है कैसा? ब्रिक रेड, ठीक है। बेरिलियम आपको कलर, आ, कोई इसकी फ्लेम नहीं होती। बेरियम आपको देगा कौन सा? एप्पल ग्रीन, ठीक है। लिथियम का आपके पास होता है क्रिम्सन रेड, ठीक है। तो एक ही बच रहा है पोटेशियम, यही अपने पास कैसी कलर देता है? वॉयलेट टेस्ट देता है, वॉयलेट फ्लेम टेस्ट, ठीक। तो यही अपने पास सीधा सीधा करेक्ट आंसर होगा। याद रखना ये फैक्ट बेस है, ध्यान रखना। The hybridization of the central metal ion in the complex, संकुल M N H two six two plus में केंद्रीय धातु आयन का संकरण होगा। तो M N, M N two plus में अपने पास है तो टू प्लस में जब भी अपने पास एम एन होता है वहां पर क्या होता है, डी फाइव। अब डी फाइव वहां पर अपने पास होगा और जो अपने पास लिगेंड है वो कैसा है, वीक फील्ड लिगेंड। अगर वीक फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग नहीं होगी, और अगर पेयरिंग नहीं होगी तो आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनेगा, और आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनता है तो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स के साथ वहां पर अपने पास क्या आता है, hybridisation S P three D two. तो ये अपना करेक्ट होगा। तो कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट बेटा, first option will be the correct answer. The metal present in Wilkinson catalyst, Wilkinson उत्प्रेरक में उपस्थित धातु, तो भैया रोडियम विल्किंसन कैटलिस्ट में प्रेजेंट होता है, ये सीधा पता होना चाहिए। The set of elements in which all the atom form superoxide, किस समुच्चय के सभी तत्व सुपरऑक्साइड बनाते हैं? तो एल्कली मेटल्स के जो हेवियर मेटल्स होते हैं वो सारे के सारे सुपरऑक्साइड बनाते हैं। कौन कौन? लिथियम नहीं बनाता, सोडियम परऑक्साइड डोमिनेंटली बनाता है, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम सारे के सारे क्या बनाएंगे, सुपरऑक्साइड बनाते हैं डोमिनेंटली। कहाँ दिख रहे हैं? फर्स्ट ऑप्शन में, तो ये अपने करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which among the following has the highest melting point? तो यहाँ पर जरा गौर करें, मेटल सेम है, अगर मेटल सेम होता है तो डोमिनेंट कौन होता है, लैटिस एनर्जी। लैटिस एनर्जी अगर अपने पास डोमिनेंट है तो बताइए down the group lattice energy क्या होगी, जैसे जैसे एनायन की साइज बढ़ेगी कम, और अगर लैटिस एनर्जी कम होगी तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, कम। तो सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका होगा, जो सबसे छोटा अपने पास एनायन होगा, दैट इज एनएफ, राइट। तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Spin only magnetic moment of M N C N six three minus, M N C N six three minus का प्रचकरण मात्र चुंबकीय आघूर्ण होगा। तो यहाँ पे जरा गौर करें, पहले मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट आप निकालें, वो कितनी आ रही है, वो आ रही है अपने पास प्लस थ्री, ठीक है, कितनी आ रही है, प्लस थ्री। अब प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आपके पास एम एन की आ रही है तो उसका जरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में कितना आ जाएगा, थ्री डी फोर आ जाएगा। अब थ्री डी फोर आपके पास यहाँ पर आ चुका है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स आपके पास है, ठीक। डी फोर अगर आपके पास होता है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब वन टू थ्री फोर, ये आपके पास कॉन्फ़िगरेशन होगा डी फोर, राइट। अब लिगेंड की अगर हम बात करें तो ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है।
अगर ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग करवाएगा, तो पेयरिंग करवाएगा तो इस इलेक्ट्रॉन को उठा के इधर भेज देगा। अब कुछ ये सोचते हैं कि सर पेयरिंग होगी तो इनकी भी तो होगी, ये भी तो बाहर भेज देगा। तो जरा ध्यान रखें कि पेयरिंग उतने की ही होगी जितने ऑर्बिटल रिक्वायर्ड है। यहाँ पे एक ऑलरेडी वैकेंट है तो हमें एक और डी ऑर्बिटल की रिक्वायरमेंट है, तो एक ही इलेक्ट्रॉन जाके पेयर्ड होगा। जब ये जाके वहां पर पेयर्ड हो जाएगा तो बताइए अब क्या कंडीशन आ गई कॉन्फ़िगरेशन की। यहां पर आपके पास ये कंडीशन आ जाएगी और दो डी ऑर्बिटल आपको वैकेंट मिल जाएंगे। तो आपके पास जो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है उसका हाइब्रिडाइजेशन आपको मिल जाएगा D two S P three, साथ में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं। अब अगर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं इसका मतलब जो मैग्नेटिक मोमेंट आपके पास होगा वो टू पॉइंट समथिंग कुछ वैल्यू होगी बोर मैग्नेटॉन। तो यहाँ पर अपने पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है, थर्ड ऑप्शन, तो यही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which among the following is strongest field ligand? निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रबलतम क्षेत्र लिगेंड है? तो जब आपने स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बनाई हो वहां पे देखा हो साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। तो यही अपने पास क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer. The species which is tetrahedral in shape, species की आकृति चतुष्फलकीय होगी। तो यहाँ पर आप जरा गौर करें, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के सारे हैं, प्लेटिनम तो स्क्वायर प्लेनर बनाएगा, निकल साइनाइड के साथ क्या बनाएगा, स्क्वायर प्लेनर, क्योंकि साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, पेयरिंग करवा देगा। कॉपर एन एच थ्री के साथ कोऑर्डिनेशन नंबर सात के, अ, चार के साथ हमेशा स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री ही बनाता है, ये हमने देखा भी था, एक्सेप्शनल केस बात करी थी, ठीक है। तो एक ही बचता है weak field ligand coordination number चार के साथ, राइट। तो यही अपने पास क्या बनाएगा, यही अपने पास टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बनाएगा। Which among the following is a trans uranic element? निम्नलिखित में से कौन सा एक ट्रांस यूरेनिक तत्व है? तो यूरेनियम के बाद के जितने भी एलिमेंट होते हैं वो ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट्स होते हैं, हाँ या ना, राइट। तो यूरेनियम के बाद अपने पास कौन आता है एक्टिनाइड सीरीज के अंदर, ठीक। तो थोरियम पहले आता है, एक्टिनियम पहले आता है, पीए पहले आता है, कौन सा बचा, एएम। तो यही है जो कि अपने पास ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट होगा, ठीक है, क्योंकि ये यूरेनियम के बाद एलिमेंट अपने पास आता है एक्टिनाइड सीरीज में।
Which metal ion is colourless in aqueous medium? जलीय माध्यम में कौन सा धातु आयन रंगहीन होगा जिसमें डीडी ट्रांजिशन ना हो? डीडी ट्रांजिशन किसमें होगा? ना होगा, जहां पे डी जीरो होगा या डी टेन होगा। अब स्कैंडियम का अगर आपके पास प्लस थ्री आ रहा है तो वहां पर अपने पास डीडी ट्रांजिशन होगा नहीं, क्योंकि स्कैंडियम में तो अपने पास थ्री डी वन ही होता है और फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन, तो फोर एस के दो भी चले गए, थ्री डी का एक भी चला गया, तो कुछ बचा नहीं, तो डीडी ट्रांजिशन नॉट पॉसिबल। और इसी वजह से यहाँ पर अपने पास इसका कलर कैसा हो जाएगा? Colourless. The compound which will show optical isomerism, कौन सा यौगिक ध्रुवण समावयवता दर्शाता है? जरा गौर करें, यहाँ पर अपने पास ऐसे ऑप्शन दे रखे हैं तो अपने को ऑड वन आउट करके तुरंत मिल जाएगा। अगर आपको कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स वाला दे रखा है तो वहां पे देख लेना, अगर तीन बाइडेंटेट लिगेंड किसी में भी होंगे तो हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली एक्टिव होगा। और हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है second option as it is, यहाँ पर ई एन है बाइडेंटेट लिगेंड और तीन बाइडेंटेट लिगेंड है तो हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली एक्टिव बताया था। क्यों? ठीक है, क्योंकि उनके अंदर कोई पीओएस नहीं होता है, कोई सीओएस नहीं होगा। Ambidentate ligand among the following, उभयतंतुर लिगेंड अपने को पूछा गया है, तो यहाँ पर अपन देखें जरा, यहाँ पर तो अपने पास केवल और केवल ऑक्सीजन होता है डोनर, यहाँ पे बी आर है, यहाँ पर नाइट्रोजन है और यहाँ पर दो एलिमेंट, कभी सल्फर तो कभी नाइट्रोजन, तो यही एम्बिडेंटेट लिगेंड की तरह एक्ट करेगा। Consider the following statement about the interstitial compound. अंतरकाशी यौगिकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला दे रखा है दे आर केमिकली इनर्ट, ये रासायनिक रूप से निष्क्रिय होते हैं, बिल्कुल सही, केमिकली इनर्ट होते हैं। जब हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी थी तो वहां पे लिखा भी था। दे आर वेरी हार्ड, बिल्कुल मेटल जो होता है उससे भी ज्यादा हार्ड होते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दे रिटेन मेटालिक कंडक्टिविटी, बिल्कुल मेटल्स की जो कंडक्टिविटी होती है वो ये रिटेन करते हैं, ठीक, तो ये बिल्कुल सही है। तो करेक्ट स्टेटमेंट पूछे अपने से, तो पहला दूसरा तीसरा ऑल आर करेक्ट, तो कौन सा ऑप्शन अपने को दिख रहा है सही? फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है। Which transition metals among the following has the lowest melting point? निम्नलिखित में से किस संक्रमण धातु का गलनांक सबसे कम होगा? तो थ्री डी सीरीज में जब आप मूव करते हैं तो left to right melting point क्या होता है? लेफ्ट टू राइट साइज छोटी होने के कारण मेल्टिंग पॉइंट बढ़ रहा होता है, लेकिन एक सडन डिप आता है एमएन में, ये हमने पढ़ा था वहां पर। तो एमएन के अंदर सडन डिप आता है तो इसका मतलब उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है सबसे कम, तो यही अपने क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा।
Correct order of the oxidising power, M, अ, यहाँ पर V O two plus M N O four minus C R two O seven two minus की ऑक्सीकारी क्षमता का सही क्रम होगा। तो आपको पता होगा M N O four minus ये स्ट्रॉन्ग अपने पास सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। उसके बाद किसका नंबर आता है? डाइक्रोमेट आयन का। तो डाइक्रोमेट जो होता है वो सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, और उसके बाद अपने पास आता है वी ओ टू प्लस। ये कैसे डिसाइड करते हैं? According to the S R P value. तो उनके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे और यही ऑर्डर अपने को मिलना है। तो कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है? थर्ड ऑप्शन दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Most basic compound among the following, निम्नलिखित में से सर्वाधिक क्षारीय यौगिक कौन होगा? तो लेफ्ट टू राइट जब आप लेंथेनाइड सीरीज में बढ़ते हैं तो साइज डिक्रीज होती है, उससे बेसिक स्ट्रेंथ घटती है। तो लेफ्ट मोस्ट का जो एलिमेंट होगा उसका जो बेस होगा वो सबसे ज्यादा बेसिक होगा। तो बताओ कौन सा दिख रहा है? सीरियम दिख रहा है, उसका हाइड्रोक्साइड दिख रहा है, यही अपने पास करेक्ट आंसर होगा। Which among the following is most abundant cation within cell fluid? निम्नलिखित में से कौन सा धनायन कोशिका तरल में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो के प्लस आयन। अगर आपको याद हो तो पोटेशियम आयन सबसे ज्यादा सेल फ्लूइड के अंदर मिलता है, ठीक है। तो ये सीधा आपको याद करना है, ध्यान रखना है। स्लेक्ड लाइम, बुझा हुआ चूना, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो अपने पास होता है उसको ही हम बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, बुझा हुआ चूना। कॉमन नेम है, सीधा याद होना चाहिए। Incorrect match among the following, निम्नलिखित में से कौन सा गलत मिलान है? Dead burn plaster calcium sulphate, बिल्कुल जिप्सम को जब आप अनकंट्रोल हीट करते हैं तो जो अपने पास दो एच टू है वो निकल जाते हैं, तो जो अपने पास बचता है उसे अपन बोलते हैं dead burn plaster, that is C S O four. Soda ash N A two C O three को, वॉशिंग सोडा को जब आप गर्म करते हैं तो नाइन वाटर मॉलिक्यूल निकल जाते हैं, एक बचता है। एक को जब आप और ज्यादा हीट करते हैं तो वो भी निकल जाता है, तो N A two C O three बचता है, उसे बोलते हैं सोडा ऐश। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ब्लीचिंग पाउडर, तो भैया bleaching powder C A C L two को आप नहीं बोलते हैं, C A O C L two को हम बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर या C A O C L whole twice, ठीक है। तो ये अपने पास क्या हो गया, इनकरेक्टली मैच हो गया, इसका मतलब यही अपने से पूछा था, तो यही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेकिंग सोडा N A C O three होता है। Thermally most stable metal carbonate among the following, निम्नलिखित में से उष्मीय रूप से सर्वाधिक स्थायी धातु कार्बोनेट, तो बताया था यहाँ पर स्टेबिलिटी। अगर आपके पास पॉलीएटॉमिक एनायन है तो आपके पास लेटिस एनर्जी <clears throat> अगर हम बात करेंगे तो उसके ऊपर डिपेंड करती है। तो स्टेबिलिटी जो अपने पास होगी तो डाउन द ग्रुप क्या होती है भैया, वहां पे कार्बोनेट में पॉलीएटॉमिक एनायन में इंक्रीज होती है। तो मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, बेरियम हम यहाँ पर देखेंगे तो डाउन द ग्रुप साइज क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो डाउन द ग्रुप साइज बढ़ रही है तो बेरियम अपने पास सबसे बड़ा होगा और इसी वजह से इसका लैटिस सबसे बढ़िया होगा और यही मोस्ट स्टेबल होगा thermodynamically. Reducing power of which metal is highest, किस धातु की अपचायक क्षमता सर्वाधिक होगा? तो यहाँ पर बच्चे सबसे ज्यादा गलत करके आते हैं। वो क्या देखते हैं, वो सोचते हैं आयनाइजेशन एनर्जी की बात करिए, क्योंकि रिड्यूसिंग पावर में वो आई ई को कंसिडर करते हैं सिर्फ। तो ऐसा नहीं है, अगर आई ई के बेसिस पे देखोगे तो सीजियम मार्क करोगे, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि सबसे छो-, आ, अपने पास कम आई ई वैल्यू होती है उसकी। लेकिन जब भी आप रिड्यूसिंग पावर देखेंगे या ऑक्सीडाइजिंग पावर देखेंगे तो एस आर पी के बेसिस पे देखते हैं। तो लोवेस्ट एस आर पी होता है लिथियम का, और इसी वजह से ये स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो यही अपना करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखना खास तौर पर। Which among the following is not obtained in the solid form? तो यहाँ पर जो बाइकार्बोनेट है उसमें लिथियम का बाइकार्बोनेट कभी भी सॉलिड स्टेट में नहीं मिलता, हमेशा एक्वस में मिलेगा, क्रिस्टलाइज नहीं होता। तो यही अपना क्या हो जाएगा, correct answer. In Portland cement percentage of which chemical species is highest? Portland cement में किस रासायनिक स्पीशीज का प्रतिशत सबसे अधिक होता है? तो आपको पता होगा कैल्शियम ऑक्साइड सबसे ज्यादा क्वांटिटी में होता है, उसके बाद होता है SiO2, राइट। तो अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा, first option. Correct order of the first IE of the given metal. अब थ्री डी सीरीज डी ब्लॉक में आप बस एक चीज याद रखें, बाकी सारे काम हो जाएंगे। आईई का इरेगुलर ट्रेंड होता है, तो पहला एलिमेंट की आईई सबसे कम होती है, लोवेस्ट, और दूसरे की, अ, जो लास्ट वाला एलिमेंट है उसकी होती है हाईएस्ट। बाकी सारे आपको आराम से मिल जाएंगे। तो यहाँ पर अपने को स्कैंडियम मिल रहा है, तो लोवेस्ट वाला स्कैंडियम कहाँ दिख रहा है, फर्स्ट ऑप्शन में दिख रहा है। और एमएन और सीआर में अगर अपन बात करेंगे तो एमएन की आईई वन ज्यादा है, क्योंकि सीआर जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है तो डी फाइव इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है, जो कि मोस्ट स्टेबल है। ठीक है, इसी वजह से यहाँ पर अपने पास कौन सा अपने पास ऑर्डर सही हो जाएगा, first option. The species which is green in colour is, तो ग्रीन कलर में जब आपने प्रिपरेशन करी थी के एम एन ओ फोर की, तो वहां पे बताया था पायरोलुसाइट और लेके अपन ने वहां पर सबसे पहले फॉर्म करा था M N O four two minus, और इसका जो कलर होता है वो होता है ग्रीन कलर।
राइट। बाकी M N O four minus का होता है अपने पास deep violet colour, right. C R O four two minus का येलो कलर होता है, C R two O seven two minus का कलर होता है ऑरेंज। तो अपने पास ग्रीन कलर किसका दिख रहा है, M N O four two minus का, यही अपना करेक्ट आंसर होगा। Mole of iodide ion oxidise by the 1 mole of the permanganate ion in the alkaline medium. क्षारीय माध्यम में एक मोल परमैंगनेट आयन द्वारा ऑक्सीकृत आयोडाइड आयनों के मोलों की संख्या। तो जरा गौर करें, यहाँ पे मोल पूछे किसके हैं, ठीक है। मोल्स आपके पूछे हैं आई माइनस के। जब आई माइनस के मोल आपको निकालने होते हैं तो कैसे आप निकालोगे, तो इसका बहुत अच्छा आसान ट्रिक है, ठीक है। क्या ट्रिक है, यहाँ पर आप एन फैक्टर निकाल लें, ठीक है, जिसके गिवन मोल से, ठीक है, डिवाइड बाय एन फैक्टर जिसके मोल पूछे गए हैं, ठीक। तो आपका काम यहाँ पे बहुत जल्दी हो जाएगा, आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आयोडाइड आयन के मोल पूछे गए, तो एन फैक्टर किसका लेंगे भैया, परमैंगनेट का, एल्कलाइन मीडियम मतलब वीक एल्कलाइन या न्यूट्रल, हमेशा यही मानेंगे जब तक स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन ना मेंशन कर दे, ठीक। तो M N O four minus आपको याद होगा वहां जाता है एम एन फोर प्लस में, तो इसका एन फैक्टर वहां पर कितना हुआ, 3, क्योंकि प्लस सेवन था, प्लस फोर में चला गया, एन फैक्टर 3 आ गया। आई माइनस एल्कलाइन मीडियम में जाता है आई ओ थ्री माइनस में, तो माइनस वन में था, प्लस फाइव में गया, एन फैक्टर हो गया कितना, 6। तो अब आयोडाइड आयन के मोल निकालने अपने को, तो एन फैक्टर किसका, परमैंगनेट का, डिवाइड बाय आई माइनस का एन फैक्टर कितना आ गया, वन बाय टू मोल, और यही अपना क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो कौन सा ऑप्शन बैठ रहा है, third option, and that will be our correct answer. Highest number of oxidation state is shown by, निम्न में से अधिकतम संख्या में ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाने वाला तत्व, तो आपको पता होगा एमएन। एमएन सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है थ्री डी सीरीज के अंदर, क्योंकि उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी काफी ज्यादा है, ठीक, और फोर एस के अंदर भी 2 इलेक्ट्रॉन है, तो हाईएस्ट शो करता है। Correct order of the enthalpy of atomization of the given metal, निम्न दिए गए धातुओं की कणीकरण एंथैल्पी का सही क्रम। तो आयरन कोबाल्ट निकल के बारे में पूछा है, आपको पता है iron cobalt nickel left to right जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है, और जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है तो हीट ऑफ एटमाइजेशन क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो निकल सबसे ज्यादा, कोबाल्ट उससे कम एंड आयरन सबसे कम हीट ऑफ एटमाइजेशन में।
Consider the following statement. पहला दे रखा है copper does not liberate hydrogen on reaction with dilute H two S O four. Copper तनु एच टू एस ओ फोर के साथ अभिक्रिया पर हाइड्रोजन मुक्त नहीं करता, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Metallic radius of the titanium is greater than vanadium. Titanium की धात्विक त्रिज्या वेनेडियम की अपेक्षा अधिक होती है, तो बिल्कुल सही है। टाइटेनियम लेफ्ट में आता है, वेनेडियम राइट में आता है। और थ्री डी सीरीज में जब आप लेफ्ट टू राइट जब मूव करते हैं तो मिडिल मोस्ट एलिमेंट तक तो साइज घट रही होती है, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, सही, स्कैंडियम बड़ा है। NiCO4 is an organometallic compound. NiCO4 एक कार्ब धात्विक यौगिक है, तो बिल्कुल ये भी स्टेटमेंट क्या है, सही। तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है। पूछा क्या है, सही पूछे तो ऑल आर करेक्ट। तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है अपने को, फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है, first second and third. The basic oxide among the following, निम्नलिखित में से क्षारीय ऑक्साइड कौन सा होगा? तो जब ऐसे कंपाउंड आपके पास आ जाए, ऑक्साइड दे रखा है और वहां पे बेसिक नेचर पूछा है या एसिडिक मोस्ट पूछा है, तो वहां पे ऑक्सीडेशन स्टेट चेक कर ले सेंट्रल मेटल एटम की, जिसमें ऑक्सीडेशन स्टेट लोवेस्ट होती है उसका नेचर बेसिक सबसे ज्यादा होता है। तो क्रोमियम अपने को दिख रहा है प्लस टू में, जो कि लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है और यही आंसर होगा। बाकी सब में जो एलिमेंट्स अपने पास है वो उससे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। ठीक, crystal field splitting energy is highest for which of the following complex. किस संकुल के लिए क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा सबसे अधिक होगी? तो सबसे पहले वो डिपेंड करता है किस पे, सेंट्रल मेटल एटम, राइट, उसके ऑक्सीडेशन स्टेट पे। तो यहाँ पे सेंट्रल मेटल एटम सेम है, ऑक्सीडेशन स्टेट भी सेम है। फिर वहां पे वो डिपेंड करेगा किस पे, जेड इफेक्टिव पे। तो जब सेम ही अपने पास सेंट्रल मेटल एटम है तो जेड इफेक्टिव पे नहीं डिपेंड कर रहा। फिर यहाँ पे डिपेंड करता है लिगेंड की स्ट्रेंथ पे। तो यहाँ पर H two O, N H three, E N और एफ, सबसे स्ट्रॉन्ग कौन है, ई एन। तो वहां पर अपने पास सी एफ एस सी क्या होगी, सबसे ज्यादा। तो ये अपने पास सीधा सीधा करेक्ट आंसर आ जाएगा। The crystal field stabilization energy for the high spin D6 octahedral complex. उच्च प्रचकरण D6 अष्टफलकीय संकुल के लिए क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा होगी। तो सी एफ एस सी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला आपने लिखा होगा, ठीक है, माइनस का point four delta naught N T two G plus का point six delta naught N E G plus X into P.
N T two G number of electron in T two G orbital, N E G number of electrons in E G orbital, X number of new pairs. अब आपको बोला है हाई स्पिन डी सिक्स में, तो डी सिक्स में आपके पास पहले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर कितने थे? जब आप डी सिक्स में पेयर निकालेंगे तो एक पेयर मिल रहा था आपको पहले, ठीक। अब आप हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं तो टी टू जी अपने पास हो जाएगा कितना, फोर, और ई जी हो जाएगा टू, ठीक है। तो T two G four, E G two. यहाँ पर भी आपको पेयर कितना मिल रहा है, एक ही पेयर मिल रहा है, इसका मतलब कोई पेयर न्यू नहीं है, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो। अब एक्स की वैल्यू आपके पास जीरो हो गई, तो यहाँ पर अपने पास अब निकालेंगे हम C F S C, values put कर दें तो कितना हो जाएगा, माइनस का point four delta naught N T two G, number of electrons in T two G कितना हो गए, फोर, प्लस का point six delta naught N E G, E G में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, two, plus zero into P, right. तो अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, वैल्यू को सॉल्व कर लें, तो अगर इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, ये अपने पास हो जाएगा माइनस का वन पॉइंट सिक्स डेल्टा नोट, ये हो जाएगा one point two delta naught, right. तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ रहा है, माइनस का पॉइंट फोर डेल्टा नॉट, एंड ये वैल्यू होगी सी एफ एस सी की, ठीक है। तो अगर अपन से पूछा जाए कौन सा ऑप्शन अपने पास करेक्ट दिख रहा है, फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है, तो this will be the correct answer. The complex which is diamagnetic in nature, प्रतिचुंबकीय प्रकृति वाला संकुल कौन होगा? तो आपको डायामैग्नेटिक निकालना है। अब जरा लिगेंड चेक कर लीजिए, तो यहाँ पर आप लिगेंड देखेंगे तो एच टू ओ है। एच टू ओ अगर कोबाल्ट प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाता है तो हमेशा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है। तो देखें जरा कोबाल्ट है क्या, ये दिख रहा है कोबाल्ट, कोबाल्ट प्लस थ्री में दिख रहा है क्या, बिल्कुल है। तो एच टू ओ उसके लिए क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, बाकी सबके लिए एच टू ओ वीक है।
ठीक है। और अगर ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो इसका मतलब यहाँ पे सारे पेयर्ड हो जाएंगे। कोबाल्ट का प्लस थ्री में क्या होता है, डी सिक्स होता है। अगर ये डी सिक्स होगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर अपने पास ये सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर मिलेंगे and that will be the diamagnetic in nature. तो यही अपने पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोबाल्ट अपने को एक कॉम्प्लेक्स दे रखा है C O N H three five S O four B R and C O N H three five B R S O four R. तो ये पूछा है कि ये किस टाइप के आइसोमर हैं, समावयवी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इन दोनों कंपाउंड्स को डिसॉल्व करेंगे वाटर में तो डिफरेंट आयंस आपको मिलेंगे। इसका मतलब ये क्या शो कर रहा है, आयनाइजेशन आइसोमर, ठीक है। तो अपने पास कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा आयनन समावयव। Which among the following will show G I, निम्नलिखित में से कौन सा एक ज्यामितीय समावयवता दर्शाता है? तो N I C O four tetrahedral नहीं शो करेगा। N, C O N H three whole five C L एक ही लिगेंड डिफरेंट है, बाकी पांच से में कोई कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है, नहीं शो करेगा। यहाँ पे छह के छह लिगेंड से में कुछ नहीं शो करेगा। यहाँ पर दो अपने पास मोनोडेंटेट है और दो अपने पास बाइडेंटेट है, ये डेफिनेटली शो करेगा जीआई। तो यही अपने पास क्या हो जाएगा, correct option. Which among the following compound is most easily soluble in organic solvent? निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक कार्बनिक विलायकों में सबसे आसानी से विलेयशील होता है? तो आपको पता होगा जो सबसे ज्यादा कोवलेंट नेचर का होगा वो सबसे ज्यादा सॉल्युबल होगा। क्लोराइड दे रखे हैं तो आपको पता है सेकंड ग्रुप के जो क्लोराइड होते हैं उसमें बेरिलियम के जो नेचर होता है वो कोवलेंट नेचर होता है क्लोराइड का। तो most covalent nature beryllium chloride है और इसी वजह से ये सबसे ज्यादा सॉल्यूबल होगा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, ठीक है। तो ये अपने पास क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो ये अपने पास सारे क्वेश्चंस के डिस्कशन है, आप इनको एक बार प्लीज गो थ्रू करें और जो क्वेश्चंस आपके इनकरेक्ट हुए हैं उनको दोबारा से खुद से एक बार सॉल्व करें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर।